Hello guys, you are watching serial Siyapaa, जहां पे मिलती है शो से जुड़ी अमेजिंग जानकारी। बात करते हैं टीवी सीरियल yeh hai chahatein की। तो आज रात के एपिसोड में Karun ज़मीन पर गिर जाता है खीर खाने के बाद। Jagdeesh वहां आते हैं और Karun को देखते हैं। वो Karun को हॉस्पिटल ले जाते हैं। शांति ये देखकर शॉक हो जाती है। वो सोचती है कि काश Karun मर जाए। दूसरी तरफ विशाल Mahima से मिलता है और उसे डांटता है उसे इतनी बार आवाज़ लगाने के लिए। Mahima उसे थप्पड़ मारती है और चिल्लाती है। वो कहती है कि तुमने अपनी माँ से झूठ क्यों बोला। तभी वो सॉरी कहता है। वो कहता है कि मैं तुम्हें अपनी माँ से अभी नहीं मिला सकता क्योंकि अभी भी तुम Arjun की बीवी हो। वो कहती है कि तुम्हारी माँ को क्या लगेगा कि हमारा एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है मैरिड वुमेन के साथ। तभी वो कहती है कि लेकिन अब तुम्हारी माँ ने तो मुझे देख लिया है तो अब क्या करोगे। वो कहता है कि मैं तुम्हें अपनी माँ से इंट्रोड्यूस प्रॉपरली करवाऊंगा जब तुम्हारा डिवोर्स हो जाएगा। I promise मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा। वो उसे हक करती है। Arjun यहाँ दादी के घर पहुँचता है और दादी से मिलने के लिए जाता है, लेकिन Mahima उससे मिलती है। उसे पता चलता है कि दादी तो शहर में नहीं है। वो सोचता है Mahima कहाँ है। इधर हॉस्पिटल में Jagdeesh डॉक्टर से कहते हैं Karun की कंडीशन कैसी है। डॉक्टर Jagdeesh से कहते हैं कि आप सही टाइम पर ले आए, अदरवाइज़ उसको प्रॉब्लम हो सकती थी, लेकिन अभी वो ठीक है। वो इन्फॉर्म करते हैं कि पदम के बारे में Jagdeesh को। बॉडीगार्ड ये कॉन्वर्जेशन सुनते हैं। वीर यहाँ पर कॉल करता है काशवी को और इन्फॉर्म करता है सब कुछ। काशवी यहाँ पर Arjun को कॉल करके बताती है। वो दोनों बाजवा हाउस पहुँचते हैं। थोड़े टाइम के बाद Arjun कहता है Karun कहाँ है, वो ठीक है? Karun कहता है हाँ पापा मैं ठीक हूँ। शांति यहाँ पर बहुत ज़्यादा अनॉयड है ये सब सुनकर। काशवी Karun को हक करती है। रोमिला लौट आती है, पूछती है क्या हुआ। शांति कहती है कि मैं नहाने जाती हूँ, I don't know क्या हो गया इस बीच में। Jagdeesh उसे सब कुछ बताता है। काशवी कहती है Karun ने खाया क्या था। Karun कहता है मैं तो सिर्फ खीर खाई थी जो कि मुझे दादी ने दी थी। रोमिला कहती है लेकिन मैंने दी थी, बनाई तो शांति ने थी। काशवी शांति से कहती है क्या तुमने उसमें पदम डाला था खीर में? शांति कहती है कि हाँ, बच्चों के लिए वो अच्छा होता है इसलिए मैंने पदम डाला खीर में। काशवी से याद दिलाती है कि मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि Karun एलर्जेटिक है। शांति कहती है सॉरी मैं भूल गई। वो काशवी से माफ़ी मांगती है और Karun से। Karun यहाँ पर शांति से कहता है कि कोई बात नहीं, आप ऐसे मत बोलो। Jagdeesh सोचता है कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। बाद में Jagdeesh यहाँ Arjun से कहता है सिक्योरिटी गार्ड के बारे में। Arjun सब कुछ बताता है। वो कहता है कि काशवी ने यहाँ पर किसी को शक नहीं किया, लेकिन मुझे Mahima पर शक है। Jagdeesh कहते हैं कि Mahima ये सब क्यों करेगी। Arjun कहता है क्योंकि Mahima ये प्रूव करना चाहती है कि हम Karun का ख्याल नहीं रख सकते कस्टडी लेने के लिए। वो अंदर जाते हैं। Jagdeesh सोचता है कि मुझे नहीं लगता कि Mahima है खीर के मैटर के पीछे। वो कहता है कि हो सकता है शांति का कोई कनेक्शन पॉइंट हो या उसका कनेक्शन हो खीर के मैटर में, और वो शक जताता है। यही सब दिखाया जाएगा अपकमिंग ट्रैक में। देखना होगा काफ़ी इंटरेस्टिंग कि क्या Jagdeesh ये फाइंड आउट कर पाएंगे कि ये सब कुछ जो हो रहा है वो शांति की वजह से हो रहा है। क्या लगता है कमेंट कीजिए। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।